Hi guys, welcome back to my another vlog. तो आज का व्लॉग स्टार्ट करने वाले हैं मेरे रेजोल्यूशन से, यानी कि गीता का एक श्लोक पढ़ेंगे और आपको भी पढ़वाएंगे। तो सबसे पहले कमेंट लेते हैं। मिथिलेश का कहना है, मतलब इस बच्चे का, मैं तो बच्चा ही कहूँगी, इलेवेंथ क्लास में क्या ही उम्र होती है, इलेवेंथ क्लास का बच्चा इतना ज़्यादा सीरियस है। जब लोग डिसाइड भी नहीं कर पाते खेलने कूदने की और आलतू फालतू की चीज़ों में दिमाग लगाते रहते हैं, उस उम्र में ये Judiciary को लेके इतना सीरियस है और मतलब अभी से ही इनको तैयारी करना है तो डेफिनेटली बहुत अच्छा टाइम है। मैं ये नहीं कहूँगी कि आप सीरियस मत होइए, आप बहुत अच्छा, मतलब बहुत अच्छे, बहुत अच्छे डायरेक्शन में जा रहे हैं। अगर आपने ये सोच लिया आपको Judiciary में जाना है तो डेफिनेटली आप अभी से ही लग जाइए, आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा। एक अच्छी एज में आपकी सारी चीज़ें लाइफ में मिल जाएगी, करियर, जॉब स्टेब जॉब स्टेबिलिटी और लड़की, लड़की कहने का मतलब है लाइफ पार्टनर, नेगेटिव सेंस में मत लेना। और ये मैंने गीता का पार्ट स्टार्ट कर दिया है। अब मैं हर वीडियो में, हर व्लॉग में डेली एक श्लोक मैं भी पढ़ूंगी और आप लोगों के पास लेकर आऊँगी पढ़ाने के लिए। तो आप, एक लड़की ने मुझे कमेंट किया था कल कि आप गीता तो बाद में भी पढ़ सकते हैं, पहले Judiciary का बहुत कुछ है पढ़ने को, वो पढ़ लीजिए। डेफिनेटली आपने सही कहा, बहुत कुछ है, लेकिन एक श्लोक में कुछ जाता नहीं है हमारा, इतना तो हम ना जाने कितना टाइम वेस्ट कर देते हैं। एक श्लोक अगर हम पढ़ लेते हैं अपने पढ़ाई के स्टार्ट करने से पहले तो उसमें हमारा कुछ नहीं जाता। इवन आपको कहीं ना कहीं स्टेबिलिटी मिलेगी अगर गीता को अपनी लाइफ में इंक्लूड करोगे। और ख़ासकर स्टूडेंट लाइफ में हम इन चीज़ों को इग्नोर कर देते हैं, बट डेफिनेटली करना चाहिए, क्योंकि एक पॉजिटिव माइंड ही सक्सेस हो सकता है। एक पॉजिटिव माइंड, स्टेबल माइंड और स्मार्टनेस। एग्ज़ाम हमेशा स्मार्टनेस से क्लियर होती है। पढ़ने को तो सभी पढ़ रहे हैं आज की डेट में, कौन ऐसा है जो नहीं पढ़ रहा है, पढ़ते तो सभी हैं, लेकिन पॉजिटिव तरीके से कौन पढ़ता है, स्मार्ट तरीके से कौन पढ़ता है, ये चीज़ मैटर करती है। तो वो सारी चीज़ें हमें हमारी गीता से मिलने वाली हैं। तो एक श्लोक में कुछ नहीं जाता, प्लीज़ इसके अगेंस्ट मत जाइए। अगेंस्ट कहने का मतलब है कि ये मत कमेंट करिए कि हाँ पहले Judiciary का पढ़ लो, बहुत टाइम है इसको पढ़ने के लिए। टाइम सबके लिए मैनेज हो जाता है, मैनेज करने वाले के लिए। और ये मैं अपने ब्रेकफास्ट की तैयारी कर रही हूँ। और कमेंट का थोड़ा सी चीज़ मुझे और बतानी है। उन्होंने एक दो सवाल पूछा है कि क्या Judiciary डिफ़िकल्ट होता है। देखो जुडिश डिफ़िकल्ट तो कुछ भी नहीं है, डिफ़िकल्ट वर्ड अपने माइंड में बिठाइए ही मत। जितने भी नेगेटिव वर्ड्स हैं ना, बस उनको कभी दिमाग में मत बिठाइए, क्योंकि जो आपने दिमाग में बिठा लिया वही आप एक्ट करोगे। आपने सोच लिया कि यार ये मुझसे नहीं होगा तो नहीं होगा फिर, क्योंकि दिमाग में जो चीज़ बैठी ना वही एक्ट होगा। तो कुछ भी डिफ़िकल्ट नहीं है, बस अपना मेहनत करते रहिए, अच्छे से पढ़ते रहिए सब। और आप तो बहुत ही अच्छे डायरेक्शन में जा रहे हैं, इलेवेंथ में ट्वेल्थ के बाद आप क्लैट करिए, क्लैट का एग्ज़ाम दीजिए और उसके बाद एलएलबी के साथ साथ मेजर पोर्शन हमारे Judiciary में Law का ही है, तो आप एलएलबी को बहुत सीरियस तरीके से करिए, सारे Law सब्जेक्ट अपने अच्छे से करिए, फिर कुछ बचता ही नहीं है Judiciary को करने के लिए। तो आप बस अपनी एलएलबी अच्छे से करिए और मस्ती इंजॉय, आपके पास तो इतना टाइम है, आप इंजॉयमेंट के साथ भी कर सकते हैं। बस हाँ, कंसिस्टेंसी बनाए रखिए, कंसिस्टेंसी ब्रेक नहीं होनी चाहिए, तो सब कुछ परफेक्ट रहेगा। और आज मेरा पॉलिटी का टेस्ट था एंड सीरियसली टेस्ट देकर मुझे ऐसा लगा कि काफ़ी ज़्यादा वर्क करने की ज़रूरत है मुझे अभी भी पॉलिटी, जबकि मैंने पॉलिटी बहुत अच्छे से पढ़ी हुई है। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के क्वेश्चंस मुझे नहीं आ रहे थे, तो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड मुझे पढ़ना है कॉन्स्टिट्यूशन और पॉलिटी का। बाकी तो ठीक ठीक था। अगर ये पैटर्न Judiciary का है ना तो डेफिनेटली पॉलिटी से कुछ मिस मिस नहीं होने वाला मेरा, क्योंकि पॉलिटी इससे भी हार्ड लेवल तक की मैंने करी है कि जैसे एक होता है ना थ्योरेटिकल बेस्ड बेस्ड क्वेश्चन आते हैं Upsc में, उस टाइप के भी मैंने प्रैक्टिस किया है, तो ये मेरे लिए इजी था। बस हाँ, कुछ पार्ट जो मैंने नहीं पढ़ा है वो डिफ़िकल्ट है, वो मैं कवर।